में वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें इसम में महईने किस तरीके से लिए एक दम नहीं कर पारे थे हैं लगबग एक महीने से बासिंग बंद परा हुआ था यहीं सिफ इसी प्रोलम के कारण तो आपका भी बासिंग मुषिन में इस तरी की का प्रोल नहीं हा रहा कि इस वासिंग मसीन में कस्टमर का कहना था कि चेक वाटर का ऐलाम आ रहा था तो हमने भी इसको लगबग मेंट तक रूप करके देखा मग चेक वाटर ऐलाम था नहीं है ठीक है उनका कहना था कि हर चार निट में यह यह वाटर कराम आ रहा था जिसका करन वो मसीन को बंद करके रख चुके थे हैं तो चलिए अब इसको आगे देखते हैं कि अब देखे इसको लगबग 10 मिनट चलाने के बाद भी इसमें पानी किस तरीके से आया है इसमें एक लीटर से कम पानी अभी 10 मिनट में जमा हुआ है ठीक है तो चलिए इसको देखते हैं इसमें क्या प्रॉलम है कि सबसे पहले हम इसका जहां पर पानी बंद कर देंगे नल से ठीक है जो पानी आरा आपका वासी मशीन में ना नवाला इसके बाद कि इसमें चला रहे कि आप कि देखें इसके आपका वोल्टेज फिलेक्ट्वेट का एलाम आ चुका है तो कि 10-15 मिनट से यह वासी मशीन का वाटर मोटर चल ला था चालू था और पानी नहीं ले पा रहा था इसके करांद से वोल्टेज फिलेक्ट्वेट एलाम भी लिख चुका है तो सबसे पहले हम कि इससे ऐसलिए टाइप को खोलेंगे लेके कितना ज्यादा इसमें गन्दगी जम हुआ इसमें कार्बन लगा यह क्यूंकि यह कारबन वाला पानी रहते हैं पानी अर्वासी कर्बन जमा हुआ है इसको किसी नुश्प्रास की मदद से इसको निकाल लेंगे यह पूरी हर तरफ से जाली फिल्टर है यह जाली नुमार रहता है और इस पर पुरा कार्बन जम गया हुआ है कि इसको किसी वरस की मदद से इसको हम साफ कर लेंगे कि इसको अच्छे से साफ कर लेना है की और कि इसमें पानी बहुत रहा था और इसको साफ करके देखते हैं इसके पोलम से मारा है यहार मारा मसीन हो कि हो 25 कॉप recruiting एक ef easy के साफ करने आची तरीके से ठीक है राहे थे सरक हो जाएगा आपका पूरा क्रीन दाता। तरीकी से साफ कर लेना ठीक है साफ होने के बाद इस तरीके से जाली दीखेगा आपको साफ हो जाने के बाद हम वापिस से अपने वाशिंग मशीन में इंस्टॉल कर लेंगे लेकिस तरीके से लगाना है कि इसमें इनलेट का पाइप कनेक्ट कर देंगे करने के बाद हम देखते हैं पाई चालो करके पानी बढ़ा-बर आ रहा या नहीं अच्छी तरीके से टाइट कर लेना है इसको पानी लेकेज नहों इसमे देखते हैं पानी बराबर आ रहा है या नहीं देखते हैं पानी बराबर आना सुरू हो गया है ऐस्यों दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंड करें और शेयर करें ठीक है और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं